अगर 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 नहीं करते हैं तो बिना बाइपास कंप्लीट हुए बाइपास का उदगाटन आधिर रात को क्यों किया ये अएक्टिंग और अख़बारों में चमकने की होड नहीं है तो और क्या है आप समझ गए होंगे हम बात कर रहे हैं मुम्रा बाइपास की लगभक कुछ ही महीने पहले इस बाइपास का उदगाटन हुआ मगर इस टेंकर मुम्रा देवी मंदिर के समीप बाइपास से नीचे बने जोपडों पर गिरते गिरते बचा अगर ये टेंकर नीचे बने जोपडों पर गिरता तो कई जाने जाती गनीमत रही कि टेंकर पत्रे के बनी डिवाइडर में फस गया जिसकी वजह से टेंकर बाइपास से न उनके घरों पर गिर जाए हमने बात के मुंब्रा बाइपास के किनारे रहने वालों से आईए जानते हैं क्या कहां वहां के रहने वाले लोगों ने पर देखे लिए वाले कुछ भी ध्यान ने दे और हार टाइम उन्होंने आभी बैरिगेड लगया है बैरिगेड भी गाड़ी के वज़े से आया इधर नीचे थोड़ा और आया रहता नीचे तो इधर के सब गए रहते तो जबी भी देखो कि पीड़ी दो मैने का टाइम दे यह हार टाइम का नाटक है इन लोका ध्यान देते ने सारवजनिक मंत्री जो है अनका भी ध्यान ने रहता है एक बार आते और देखके चले जाते उपर एक भी दिवाल ने यह सब यह आपर बैरिगेड लगया इतना बड़ा गाड़ी का इसे से लोड ले पाएगी अच्छ हम लोग की जान दोके में ना उसका कुण ध्यान देगा दो महीने में कि हम लोग मरें या जिन्दर आपको क्या लेना देना है आप 25 दिरों बस हो गया दो महीने में कुछ होता नहीं है पूरा एक बार टाइम दे दो और आच्छे दरीकर से काम बना के दो और दिवाल जल से जल बनने से ही है यह हमारी फाइस है यहां पर जितने भी रियाशी लाके यहां के लोग तकरीबन 40 से 50 सालों से यह पर रह रहें लेकिन जहां उनके घरें है या फिर जुगी आए वाफिक रोड की साइड पर कोई भी सुरक्षा वाल नहीं है तो हम चाहते कि लोगों की रा पासस नहीं जाला बाई जेल काई तरी रस्ते शिवेस ना केली पाई जेल तो आपने सुना लोगों की मांग है कि बाइपास पर सुरक्षा दिवाल बनाई जाए लोगों का कहना है कि कई बार दिवाल बनाने का स्वासन मिला लेकिन अभी तक नहीं बना आप तो बता दें ये टेंकर राजस्थान के राजकोर से वासी जा रहा था इसमें मुंगफली का तेल भरा हुआ था टेंकर चालक रूपदेव चौहान 28 वर्सिये ने बताया कि अचानक स्टेरिंग लॉक हो गई और ये हाथसा हो गया इस हाथसे में टेंकर चालक घायल हो गया है हलाकि घटना के बाद ठाने महानगर पालिका के ड्यूटी इंचार्ज सुरज पाटिल मुम्रा पुलिस स्टे की जा रही है तो देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे प्रहार टाइम